नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों, जैसा कि कल 15 जनवरी से हरियाणा में 75% जो आरक्षण है हरियाणवियों के लिए लागू हो गया है। हरियाणा के जो युवा हैं उनको 75% नौकरियां मिलेंगी तीस हज़ार रुपये तक की। तो अब सरकार ने एक बहुत ही अच्छा जो कदम है वो उठाया है और इसका प्रचार प्रसार करने में लग गई है। यहाँ पर देख सकते हैं कि बिल्कुल आसान बना दिया गया है प्रोसेस को कि पोर्टल पर रजिस्टर करें युवा, यानी कि आपको वेबसाइट पर अपने आप को रजिस्टर करना है आपकी योग्यता के साथ, ठीक है। तो कंपनियां हर तीन महीने में इसी पर वैकेंसियां बताएंगी, तो आपको कहीं परेशान होने की, कहीं धक्के खाने की जरूरत नहीं है, दूर जाने की, आपको पोर्टल पर ही सारी जानकारी मिल जाएगी। तो देखिए क्या कुछ बताया गया है कि प्रदेश में प्राइवेट नौकरियों में स्थानीय स्थानीयों को पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण का कानून शनिवार से लागू हो गया है। इसके लिए सरकार ने पोर्टल पर यह पोर्टल दे रखा है, ठीक है, local dot Haryana H R Y labour dot G O V dot in बनाया है। इस पर कंपनियों और युवाओं को रजिस्ट्रेशन करना होगा। अभी तक कंपनियां हम पोर्टल पर डिटेल दे रही थी और युवा रोजगार पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करते थे। अब सभी काम इसी पोर्टल पर ऑनलाइन होंगे। यह कानून और आउटसोर्सिंग एजेंसियों और ठेकेदारों पर भी लागू होगा। तो सभी को हर तिमाही में ऑनलाइन डिटेल्स देनी होंगी। तो आप लोग समझ सकते हैं कि पोर्टल पर आपके लिए डिटेल आपको आसानी से वहां पर मिल जाएगी, ठीक है। तो इस कानून को लेकर आपके मन में आने वाले महत्वपूर्ण सवालों के जवाब ये हैं। तो तीस हज़ार रुपये तक की नौकरी दायरे में है। योग्य स्थानीय युवक न मिलने पर बाहरी रखने का एक साल तक की छूट संभव है। तो जो सवाल है वो आप देख सकते हैं, इंडस्ट्री के लिए क्या प्रक्रिया रहेगी, तो ये आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। रोजगार के इच्छुकों को क्या करना होगा, तो रोजगार के इच्छुकों को क्या करना होगा सबसे पहले तो यही देख लेते हैं। पोर्टल पर लॉगिन करके रजिस्ट्रेशन करना होगा। पहचान पत्र, स्थानीय डोमिसाइल अनिवार्य है। योग्यता संबंधी जानकारी देनी होगी। कितनी सैलरी की नौकरियां दायरे में आएंगी, तो तीस हज़ार रुपये तक की जो सैलरी है वो दायरे में आएंगी। पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कब से शुरू होगा, तो पंद्रह जनवरी मध्यरात्रि से शुरू हो गए हैं, ठीक है। तो बड़ी अच्छी बात है। कंपनियां क्या हर भर्ती की जानकारी देंगी? पोर्टल पर हर तिमाही के पहले महीने की पहली तारीख तक कर्मचारियों की जानकारी देनी होगी। तो बहुत अच्छी बात है। और ये चीज़ देख सकते हैं बिल्कुल स्पष्ट है कि अगर कंपनी एक तिमाही की भर्तियों की जानकारी दे चुकी होगी और बीच में कोई भर्ती करती है तो उसके लिए केवल संबंधित उम्मीदवार का पोर्टल से चयन करना होगा। तो पोर्टल से ही अपने जो कर्मचारी को वो लेंगी, बाहर से ऐसे नहीं ले सकती। इसकी जानकारी अगली तिमाही में देनी होगी। कंपनी पद के योग्य स्थानीय युवा कैसे ढूंढेगी, तो पोर्टल पर युवकों का बायोडाटा होगा, उसमें से किसी का इंटरव्यू लेकर चयन कर सकेंगी। पोर्टल से बाहर के युवा का चयन भी हो सकेगा। तो बहुत ही अच्छी बात है। क्या कंपनी पोर्टल से डाटा खुद ले सकेगी, ये भी सवाल है। तो रजिस्ट्रेशन के बाद हर कंपनी को एक लॉगिन आईडी मिलेगी।
ठीक है, तो इस पर लॉगिन करके करने पर युवाओं की डिटेल दिखेगी। कंपनी योग्यता अनुसार उम्मीदवार का चयन कर सकेगी, अधिकारी से भी उम्मीदवार मांग सकेगी। तो बहुत ही ज़बरदस्त मतलब ये खबर है और आसान बना दिया है चीज़ों को हरियाणा के कैंडिडेट के लिए, क्योंकि आप लोगों को पता है हरियाणा बेरोजगारी में नंबर वन है, तो उस पर एक चोट है ये बेरोजगारी पर और एक अच्छी कोशिश है सरकार के द्वारा। ठेकेदारों, आउटसोर्सिंग वालों का क्या होगा? जिस व्यक्ति ने ठेकेदारी का लाइसेंस ले रखा है उन्हें भी पोर्टल पर हर तिमाही यह जानकारी देनी होगी कि उसके पास कितनी लेबर व कर्मचारी हैं। उनमें हरियाणा के कितने हैं जिनके पास 10 से ज़्यादा लेबर हैं, उन्हें पचहत्तर प्रतिशत हरियाणा के निवासी रखने होंगे। यानी कि सिर्फ 10 कैंडिडेट से ही लागू हो जाता है। 10 से ज़्यादा अगर आपके पास हैं तो आपको उसमें हरियाणवी लेने पड़ेंगे, कंपलसरी है। क्या दूसरी बार भी आरक्षण का लाभ संभव है? हाँ, यह कानून नियोक्ताओं को पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय युवाओं को नौकरी देने के लिए बाध्य करता है। युवाओं पर कोई भी पाबंदी नहीं लगाता। युवाओं को नौकरी करने या छोड़ने का अधिकार है, दोबारा नौकरी पर रोक नहीं होगी। तो बहुत ही अच्छी खबर, ज़बरदस्त खबर है। सभी सवालों के जवाब आप लोगों को यहाँ पर मिल गए हैं लगभग। और भी देख लेते हैं मुख्य मुख्य क्या बातें हैं। युवक पहले से नौकरी पर है, ये कैसे पता चलेगा? सभी को परिवार पहचान पत्र से लिंक किया जाएगा, यह आधार से लिंक होता है। रजिस्ट्रेशन के समय युवाओं को बताना होगा कि पहले किसी जगह नौकरी कर रहा है या नहीं कर रहा है। ठीक है, तो नियम की पालन न करने पर क्या होगा? तो नियम का पालन न करने पर कंपनियों को जुर्माना भी देना पड़ सकता है। सामान्य जुर्माना दस हज़ार से पचास हज़ार रुपये के बीच है। यह रोज़ सौ रुपये के हिसाब से बढ़ सकता है। अलग अलग सेक्शन की उल्लंघना के अनुसार पेनल्टी का भी प्रावधान है, यानी कि कंपनियों पर जुर्माना भी लगेगा अगर इसका पालन नहीं करेंगे इस कानून का। युवाओं को भर्ती की जानकारी कैसे मिलेगी? तो कंपनी भर्ती के लिए जो प्रक्रिया अपनाती रही है वही अपना सकती है। कंपनी चाहेगी तो पोर्टल से युवाओं का चयन इंटरव्यू के लिए बुला सकती है या पोर्टल पर भर्ती का विज्ञापन जानकारी दे सकती है। रजिस्ट्रेशन के लिए क्या कोई फीस रहेगी? यह पूरी तरह से निःशुल्क होगा। तो बहुत ही ज़बरदस्त खबर है, निःशुल्क रहेगा। तो युवा युवक में क्या स्किल है ये कैसे तय होगा? तो कंपनी इंटरव्यू और क्वालिफिकेशन के हिसाब से तय करेगी। किसी पद के लिए योग्य स्थानीय युवा नहीं मिल मिलता तो पोर्टल पर ऑनलाइन छूट मांगेगी। ठीक है, तो कंपनी को बताना होगा कि मुझे कोई भी जो है स्किल्ड युवा नहीं मिला है, तो तब वो छूट मिल सकती है उसको, वरना उसको हरियाणा से ही कैंडिडेट को लेना पड़ेगा। तो बहुत ही अच्छी खबर। इसके बाद देखिए, परेशानी होने पर क्या शिकायत करें? कंपनी व युवा पोर्टल पर ऑनलाइन शिकायत कर सकते हैं। इसमें ज़रूरी दस्तावेज लगाने होंगे। तो जानकारी के लिए यहाँ पर दे रखी है, email id भी दे रखी है, वेबसाइट दे रखी है, वे किस तरह से आप शिकायत भी कर सकते हैं अगर आपको कोई परेशानी होती है। तो कंपनी किसी निजी पर अपील कहाँ कर सकेगी, किसी चीज़ पर अपील कहाँ कर सकेगी? तो जिला आयुक्त, लेबर कमिश्नर, आदि से सहायता ले सकते हैं। पोर्टल पर सौ रुपये फीस के साथ उच्च अधिकारियों को भी अपील कर सकते हैं। इसमें सबूत अपलोड करने होंगे। तो अधिकारियों तक बात पहुंचाने के भी प्रावधान है। तो मेरे ख्याल से लगभग लगभग प्रावधान जो होने चाहिए एक कैंडिडेट के सामने परेशानी आती है वो सारे के सारे किए गए हैं। यहाँ पर नौकरियों में अफसरशाही हावी तो नहीं हो जाएगी, सब कुछ ऑनलाइन होगा तो ऑनलाइन होगा तो किसी को कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। आउटसोर्स करने वाला नियम नहीं मानता तो संबंधित कंपनी पर क्या असर पड़ेगा? आउटसोर्स करने वाले पर जुर्माना होगा, ठीक है। तो ये ठेकेदार वगैरह जो होते हैं उन पर जुर्माना होगा, अगर इसको नहीं मानता है तो उन पर भी जुर्माने का प्रावधान है। जिन कंपनियों में के सिर्फ ऑफिस यहाँ है और हेड, और यहाँ पर देख सकते हैं क्या बोला गया है, ऑफिस बाहर है, क्या उन पर नियम लागू होगा? जो भी कंपनी हरियाणा में काम कर रही है उन्हें रजिस्ट्रेशन करना होगा। जितने कर्मचारी हरियाणा में काम करने वाले हैं नए नियुक्त होंगे उनमें पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय होने चाहिए। तो हेड ऑफिस हरियाणा में हो या कहीं बाहर हो, ये भी क्लियर कर दिया गया है। लास्ट है, अधिकारी नियमों का पालन कैसे करेंगे, करवाएंगे? तो अधिकारी कंपनियों व पोर्टल पर नजर रखेंगे। कंपनी स्थानीयों को रोजगार देने से मना करती है तो नियमानुसार कार्रवाई करेंगे। एसडीएम या इससे उच्च स्तर के अधिकारी जांच के लिए डाटा ले सकेंगे, कंपनी का निरीक्षण भी कर सकेंगे। तो सभी सवालों के जवाब आप लोगों के यहाँ पर मिल गए होंगे। तो बहुत ही अच्छी खबर है। तो सभी युवा अपना रजिस्ट्रेशन जरूर करें इस वेबसाइट पर, ये यहाँ पर दे रखी है, ठीक है। वेबसाइट पर अपना रजिस्ट्रेशन जरूर करें और हर तीन महीने में आप लोगों के पास नौकरी का अवसर होगा। तो ये बड़ी खबर आप लोगों के लिए आई थी। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड आउटसोर्सिंग जॉब से संबंधित सभी प्रकार की खबरें समय पर मिलती रहें तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.